जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, कार अगर आप लोन पे ले रहे हो तो आपको उसका कितना ईएमआई जाएगा, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, आप, आपको कितनी सर्विस चार्ज लगने वाली है और आपको किस तरह लोन पे दिया जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर आपके कौन सी भी अगर आप कार लेने जाते हो तो सबसे पहले उसकी प्राइस देखिए, आप कितना प्राइस है, सात lakh seven lakh ninety seven thousand. ठीक है दोस्तों, ये गाड़ी की पूरी प्राइस है, या आपकी गाड़ी जैसे डिपेंड करती है छः लाख की है, दस लाख की है, बारह लाख की है, डिपेंड करता है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों सबसे बड़ा इसमें पहला चीज़ है कि प्रोसेसिंग फ़ी है। तो प्रोसेसिंग फ़ी कोई भी लोन स्टार्ट करने से पहले प्रोसेसिंग फ़ी उसकी लग जाती है। ठीक है, प्रोसेसिंग फ़ी आपको तेईस साल तेईस सौ तक आ सकती है, आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना लोन ले रहे हैं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको चार्जेस लगेंगे दो हज़ार से लेके छः हज़ार तक के स्टैम्प स्टैम्प पेपर के। ठीक है, तो ये चार्ज दोस्तों मस्ट है क्योंकि आप उस पर एग्रीमेंट हो गया कि आपका car loan पे ले रहे हो आप। उसके बाद दोस्तों आपको कभी भी जो गाड़ी है ना, गाड़ी ये इस अमाउंट में पूरा आपका इंश्योरेंस और फिर वारंटी और फिर एक्स शोरूम का प्राइस बताया रहता है कि आपको कितना वारंटी मिलने वाला है, कितना इंश्योरेंस मिलने वाला है और इंश्योरेंस के कितना चार्जेस है, वारंटी के कितना चार्जेस है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया है, अगर गाड़ी की price seven lakh ninety seven thousand है तो उसमें जो एक्स शोरूम की प्राइस होती है वो होती है six lakh seventy four thousand. ठीक है, उसमें इंश्योरेंस कितना होता है आपका thirty two thousand six hundred thirty three rupees. ठीक है, वारंटी चार्जेस कितना होता है double one four five eight. एक अप्रोक्सी अमाउंट बता रहा हूँ कि आपको कितना होता है, ये सभी के अलग अलग होते हैं, मैं आपको डिपेंड बता रहा हूँ कि इस तरह होते हैं चार्जेस। ठीक है, उसके बाद री सर्विसेज का है seventy eight seventy eight thousand three seventy three. ठीक है, और उसकी बाद है आपको फाइव ईयर की वारंटी मिलती है। अब फाइव ईयर की वारंटी हर के हर जगह मिलती है आपको। उसके बाद दोस्तों ईएमआई कैसे बनेगा, ठीक है, बहुत बड़ा सवाल है, ईएमआई कैसे बनेगा, कितना आपको डाउन पेमेंट देना पड़ेगा, तो ये सब इस यहाँ पे देखेंगे हम। अगर आप जितना ज़्यादा डाउन पेमेंट करेंगे उतना आपको ईएमआई कम बनेगा सबसे पहले। ठीक है, अगर आप दो लाख तक डाउन पेमेंट दो लाख तक पेमेंट करते हो तो आपको आपका और ईएमआई कम हो जाएगा। लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कम डाउन पेमेंट का दिखाया है, जैसे कि आप अगर डेढ़ लाख के अंदर देते हो, मैंने यहाँ पे एक लाख चौबीस हज़ार लिखा है। ठीक है, तो आपका जो ईएमआई बनेगा, ठीक है, वो आपको तेरह हज़ार तक बनेगा। ठीक है, तेरह हज़ार पंद्रह हज़ार के अंदर बनेगा। अभी मैंने यहाँ पे आ, मतलब पाँच साल के लिए ईएमआई का बताया है। ठीक है, अब पाँच साल का ईएमआई में आपको तेरह हज़ार तीन सौ पैंसठ आ रहा है। ठीक है, लेकिन अगर आप इसी को तीन साल कर दोगे तो इसका जो ईएमआई है थोड़ा सा इंक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, और सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि इसमें इंटरेस्ट रेट कितना लगेगा। तो आप लोगों को बता दूं दोस्तों, इंटरेस्ट रेट आपके सिबिल स्कोर पे डिपेंड करता है और आपके बैंक पे डिपेंड करता है। अगर आपका सिबिल स्कोर 750 के ऊपर रहा तो दोस्तों आपको एक अच्छे परसेंटेज में आपको लोन अप्रूव मिल जाएगा। अब लोन कितने परसेंटेज से स्टार्ट होता है तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेके दस टेन परसेंट तक रहता है। ठीक है दोस्तों, सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेके टेन परसेंट तक का इंटरेस्ट रेट रहता है। तो समझ लीजिए कि अगर आप पाँच साल के लिए ई एम आई रखते हो आपको, ठीक है, पाँच साल का आपका ई एम आई बन गया है तेरह हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये का, ठीक है, तेरह हज़ार तीन सौ पैंसठ इंटू साठ महीना, ठीक है, आपका कितना हो रहा है आठ लाख उन्नीस सौ रुपये, ठीक है, आपका हो रहा है आठ लाख उन्नीस सौ रुपये। और बचा आपने कितना डाउन पेमेंट किया था, एक चौबीस, ठीक है, एक लाख चौबीस हज़ार रुपये आपने पेमेंट किया था, वन टू फोर, कितना हो गया नौ लाख पच्चीस, नौ लाख पच्चीस, ठीक है, नौ लाख पच्चीस यहाँ पे देख लीजिए। और आपकी गाड़ी कितनी की थी, seven nine seven triple zero. आपका कितना आपका ये loan जा रहा है वन ट्वेंटी सॉरी एक लाख समथिंग, एक मिनट, नाइन सेवन ट्रिपल जीरो, एक लाख अट्ठाईस हज़ार तक आपका ई एम आई जा रहा है। और प्लस आपका जो इसमें और एक्स्ट्रा चार्जेस अगर हो सकते हैं, समझ लीजिए कि स्टैम्प पेपर, प्रोसेसिंग फ़ी और फिर अदर चार्जेस रहते हैं, वो आपको बैंक वाले बताएंगे कि आपको कितना चार्जेस आता है। तो मेनली मैंने आपको समझा दिया है कि दोस्तों अपने अगर आप loan ले रहे हो तो आपको कितने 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 चार्जेस भरने पड़ते हैं। इंश्योरेंस हो गया, वारंटी हो गया, वारंटी के भी चार्जेस लेते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको साठ महीने तक अगर अगर आप पाँच साल के लिए ले रहे हो तो आपको ई एम आई कम बनेगा, ठीक है। लेकिन आप तीन ईयर के लिए ले रहे हो तो आपका ई एम आई थोड़ा सा बढ़ जाएगा। बढ़ने में कितना जाएगा, हो सकता है कि पंद्रह हज़ार हो जाए, सोलह हज़ार हो जाए, ठीक है। उसके बाद तो सबसे बड़ी बात है आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या देने पड़ेगी। अगर आप एक सैलरी पर्सन हो, ठीक है, तो आपको तीन तीन से छः महीने तक का आपको सैलरी स्लिप देना पड़ेगा, आपका होम एड्रेस, आपके फ़ोटोज़ देने पड़ेंगे। अगर आप एक बिजनेसमैन हो तो आपको इनकम टैक्स प्रूफ लगेगा, मतलब I T R लगेगा, आपको एड्रेस प्रूफ लगेगा, आपका खुद का घर है या रेंट पे घर है। उसके बाद दोस्तों आपको फ़ोटो लगेगा, जो भी रिक्वायर रहेंगे वो आपसे ले लिया जाएगा। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में आप लोगों को बताया कि एक आ, मतलब आठ लाख तक की कार आपको कितनी आसानी से आपको मिल जाती है। आप कम डाउन पेमेंट में, मतलब डेढ़ लाख दो लाख के डाउन पेमेंट में आप गाड़ी ले सकते हो। और गाड़ी लेने के बाद आपको जो ई एम आई इतना आ जाएगा और आपका कितना सात लाख का चीज़, मतलब आठ लाख का चीज़ में आपको अबाउ नौ समथिंग नौ लाख के ऊपर जाएगा आपका प्राइस, ठीक है। और आपको ये जो loan रहेगा ये पाँच साल के लिए रहेगा। तो दोस्तों अगर आपको मैंने कोई इन्फॉर्मेशन आपको नहीं बताई है, कोई इन्फॉर्मेशन समझ में नहीं आई तो हमारे comment में नीचे करके बताइए, मैं उसका आंसर आप लोगों को ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों ये मैंने बेसिक सी जानकारी आप लोगों को दे दी। अगर आपको ये बेसिक जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कीजिए।